हेलो, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, केम छो एंड कैसा का है दोस्तों। मैं हूं आपका दोस्त Naman Gupta from Car Sonics, Minister Road, Hyderabad. And दोस्तों आज मैं आपको मेरे वीडियो में बताने वाला हूं अबाउट द 360 कैमरा इंस्टॉलेशन जो हमने इस XUV700 में किया है। भाई आज पर्टिकुलरली ये काम कराने कस्टमर भुवनेश्वर से ड्राइव करके आए हैं। जी हाँ दोस्तों, उड़ीसा से ड्राइव होकर ये गाड़ी आज हमारे पास आई है only and only for the 360 camera जो हम इसमें फिट कर रहे हैं। Now what is so special about the 360 camera जो हम बिठाते हैं, जो आज आपको बाहर नहीं मिलता है। भाई there are three big USPs। एक, हमारा जो 360 कैमरा है वो कंपनी के स्टॉक प्लेयर में आएगा, जो मैं आपको जल्द बताने वाला हूँ। सेकंड सबसे बड़ा यूएसपी, अगर आप आज एक AX3, AX5 या हाँ ये दो मॉडल्स के अंदर आफ्टर मार्केट रिवर्स कैमरा लगाते हो तो एक छोटा सा डिस्प्ले आता है खाली। हमारा जो 360 कैमरा रहेगा दोस्तों पूरा फुल डिस्प्ले वाइड एंगल करेगा, पूरी पिक्चर क्लियर दिखेगी भाई। And the third biggest thing is the kind of calibrations we do. दोस्तों आज मैं आपको मेरे वीडियो में बताने वाला हूँ द 360 camera before it is calibrated, जो 90% people in India leave it, वो लोग कैलिब्रेट नहीं करते, तो आपको उसके पहले का व्यू कैसा दिखेगा बताने वाला हूँ, एंड CALIBRATION के बाद उसका किस तरीके से व्यू चेंज होता है वो भी ज़रूर बताऊंगा। तो now let us now quickly get into the fitment of this product. मैं आपको बताऊंगा पहले कैमरास किस तरीके से फिट हुए हैं। सबसे पहले तो अगर आप देखोगे हमारा फ्रंट कैमरा जो यहाँ पर ग्रिल में फिट होता है, ब्यूटीफुल तरीके से ग्रिल के अंदर ही आएगा in the same level, and डालने के बाद सेंटर में neat clean and crisp fit हो जाएगा। सो आपको मालूम ही नहीं पड़ेगा कि एज सच आपने उधर कोई कैमरा अलग से लगाया है या it is a part of the vehicle only. Apart from that अगर आप इस गाड़ी के साइड मिरर्स के अंदर देखोगे तो इधर भी आपको कैमरास ओई फिटमेंट टाइप दिखेंगे। यहाँ पर आपको फील ही नहीं होगा अगेन कि आपने कोई अलग से होल ड्रिल करके बैठा है। हम मिरर्स नहीं चेंज करते, वही मिरर रहेगा, लेकिन कैमरा आप देख सकते हो कैसा फ्लश बैठा है एंड वायरिंग कहीं पर भी पास होती हुई नहीं दिखेगी। It is all going to be concealed entirely. And दोस्तों इसका जो पीछे का भी जो कैमरा है, unlike the regular other vehicle cameras, इसका पीछे का कैमरा भी ओई फिटमेंट में आता है। खुद आप देख सकते हो किस तरीके से ब्यूटीफुली फिट हुआ है। So this is basically your reverse camera over here. तो in short all the cameras right round four side beautiful तरीके से फिट होंगे। एंड अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसका व्यू कंपनी के प्लेयर में कैसा आता है before the calibration is done. तो प्लीज़ आइए, get in the vehicle and let me show you that as well. तो दोस्तों अगर आप देखोगे ये हमारा वही सेम प्लेयर है जो बाई डिफॉल्ट AX5 में गाड़ी के साथ लग के आता है, हमने उसे कोई चेंज नहीं किया है, ये वही सेम कंपनी का स्टॉक प्लेयर है। लेकिन अब जब हम इधर रिवर्स गियर डालेंगे तो आप देख सकते हो कि एज इट इज सिस्टम के अंदर हमें रिवर्स के व्यू के साथ साथ बर्ड व्यू भी दिखाई देगा। हमारा जो CALIBRATION है दोस्तों is all dependent on this. आप देख सकते हो राइट नाउ गाड़ी के सामने एक मैट बिछी है, पीछे एक मैट बिछी है, बट राइट नाउ जो एक ऊपर से बर्ड व्यू दिखना है, जो ड्रोन व्यू या एरियल व्यू जो भी आप बोलो, ये बेसिकली यहाँ पर कितना ज़्यादा ख़राब दिखाई दे रहा है। That is because of the calibration not done at all.
खाली मिरर्स को अगर हम गोल घुमा के खाली अलाइन करके अंदर ढकल देते हैं तो वो बहुत ज़्यादा बेसिकली you know ख़राब काम है basically. It is not a justified work at all. And अब after this view that you have seen, मैं एक बार इसको कैलिब्रेट करूंगा, 15 मिनट में आपसे वापस जुड़ूंगा, जहां पर हम देखेंगे आफ्टर calibration वो व्यू कैसा आएगा एंड जानेंगे इसके और भी कितने ज़्यादा फीचर्स है। So for the one last time खाली एक बार आप ये व्यू वापस देख लीजिए, because this is something जो आपको वापस दिखाई नहीं देगा अभी। तो दोस्तों we are back again over here and अब मैं आपको बताने वाला हूँ the same 360 camera after calibration कैसा दिखाई देता है। तो सबसे पहले तो अगर आप देखोगे, हम जब यहाँ पर रिवर्स गियर डाल रहे हैं तो आपको यहाँ पर अभी फुल डिस्प्ले स्क्रीन में जो बोल रहा था, अगर आप नॉर्मल कंपनी प्लेयर में रिवर्स कैमरा डालते हो खाली, तो यहाँ पर इतना सा छोटा सा डिस्प्ले आता है कैमरा का। हमारा 360 कैमरा फुल डिस्प्ले देगा। तो after this display you can see calibration, you can see कि यहाँ पर बर्ड व्यू कैसा परफेक्ट तरीके से दिखाई दे रहा है। Well friend, this is exactly what I want in every vehicle to be there. ये जो अभी मैट एक सामने बिछी और पीछे बिछी है, कितना परफेक्ट तरीके से डिस्प्ले कर रही है। That is what is called the perfect calibrated view. Reverse gear से हम जब हटा देंगे गाड़ी तो ऑटोमेटिक गाड़ी के सामने का व्यू आएगा। It will last for a couple of seconds and then go back to the original display in some time. The time can also be customized. हम जब राइट साइड का इंडिकेटर डालेंगे, अगेन राइट साइड का पूरा व्यू आएगा। आप देख सकते हो गाड़ी के सामने जो झाड़ है वो झाड़ भी यहाँ पर कैप्चर कर रहा है to the area around the back tyre. Likewise जब लेफ्ट इंडिकेटर डालेंगे तो वैसे ही लेफ्ट साइड का पूरा व्यू डिस्प्ले करेगा। इंडिकेटर हटाते ही अगेन सामने का व्यू आएगा for a couple of seconds and then it will go back to the original display. The best part about our 360 camera over here is that friends, अभी जब हम यहाँ पर बिना कोई रिवर्स गियर डाले या बिना कोई इंडिकेटर्स डाले अगर रनिंग में भी 360 कैमरा को देखना चाहते हैं तो हमारे गाड़ी के अंदर ये एक वायरलेस सा आई ड्राइव फिट हो जाएगा। तो ये जो आप आई ड्राइव देख रहे हो ये एक वायरलेस डिवाइस है जो बिना कोई स्क्रू फिटिंग और बिना कोई होल ड्रिलिंग के बैठा है। जब मैं अभी बिना इंडिकेटर या रिवर्स गियर डाले इसको एक सिर्फ क्लिक करूंगा, आप खुद देखिए, सिर्फ एक क्लिक करूंगा, न्यूट्रल पे गाड़ी है बट 360 यहाँ पर ऑन हो चुका है। इधर नीचे अलग-अलग मोड्स रहेंगे जिसे हम यहाँ पर स्क्रॉल करके इसको ऐसा घुमा के बेसिकली अंदर ऊपर और चेंज कर सकते हैं। तो by default this is your front view, this is your front panoramic view, this is your front top view, rear view, rear panoramic view, rear top view, bird view, सामने के टायर्स का व्यू, सामने के डोर्स का view. So this is basically all the different views which you can select over here. Plus साथ में हमें ड्रोन व्यू भी मिलता है, that is अगर आपको गाड़ी को एक पर्टिकुलर एंगल से देखना हो तो आप खुद देख सकते हो continuously from that particular angle just by rotating this I drive over here. तो आई ड्राइव जैसा आप रोटेट करते रहोगे वैसा पर्टिकुलरली वो साइड का व्यू यहाँ पर रोटेट होकर दिखते रहेगा।
है कि नहीं ज़ोरदार सा थिंग। एंड ये जितनी देर हम चाहे, चाहे वो दो मिनट हो या दो घंटे हो, जितनी देर चाहे हम बेसिकली वो व्यू को कंटिन्यूसली मॉनिटर कर सकते हैं। Again just by clicking on it, it will go back to the original display. है कि नहीं ज़ोरदार। The best part about our 360 camera दोस्तों, हम जैसे जैसे ट्रैवल करेंगे वैसे ही वैसे ये प्रॉपर 1080 पिक्सल क्लैरिटी में चारों तरफ गाड़ी के रिकॉर्ड भी करेगा। तो कल के दिन कुछ एक्सीडेंट भी होता है तो इस रिमोट के थ्रू हम एज इट इज इस सिस्टम के अंदर पूरा रिवाइंड करके प्ले करके देख सकते हैं इन फुल एच डी क्लैरिटी। तो दोस्तों अभी आपने देखा किस तरीके से हमने ये 360 कैमरा को एक यू नो, प्लेस किया है गाड़ी के अंदर। Socket to socket plug and play है, कोई वायर कटिंग एंड टैम्परिंग नहीं होती है। For the best results obviously you can drive down to Car Sonics. अगर आपको लगता है कि आप कार सोनिक्स तक ड्राइव करना डिफिकल्ट है, we do have our authorised trained installers in Delhi, Pune, Bangalore, Chennai, Bhubaneswar also for a matter, and many such cities जहां पर आपको प्रॉपर ये तरीके से इंस्टॉल भी होगा एंड साथ ही साथ calibration का भी सर्विस मिल सकता है। तो दोस्तों, to get this product for your vehicle, all you have to do is drive down to Car Sonics at Minister Road, Hyderabad, और leave me a WhatsApp message on the number displayed below and I will get back to you with all the details. Thank you so much everyone.